Friends welcome to Gyaanadda presents the Hindu analysis analysed in Hindi. आज है 27 अप्रैल 2020 और आज हम The Hindu के कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स पर चर्चा करने वाले हैं। पर उससे पहले कि वीडियो को आगे बढ़ाएँ, अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए देखते हैं आज के आर्टिकल्स पर। उससे पहले कार्टून इसके पर कुछ आया है The Hindu में, उसके देख लेते हैं। यहाँ पर डोनाल्ड ट्रंप साहब दिख रहे हैं जो अपने हाथ को दीवार के तौर पर बनाए हुए हैं और कह रहे हैं, यहाँ पे क्वेश्चन किया जा रहा है, is that for US? Corona के लिए बोल रहे हैं, क्या ये यूएस के लिए है? और इमिग्रेशन को मना करते हुए इन्होंने अपनी दीवार यहाँ पर खड़ी कर ली है कि नो इमिग्रेशन, स्टॉप इमिग्रेशन। तो चलिए अब इसके बाद में आगे बढ़ते हैं और आर्टिकल पर नज़र डालते हैं। तो आर्टिकल फर्स्ट आर्टिकल है हमारा safe return on migrant workers distress. तो जो काफ़ी ज़्यादा परेशानी माइग्रेंट वर्कर्स जो दूसरी जगह पे प्रवासी लोग रह रहे हैं, काम करने वाले मजदूर जो फंसे हुए हैं बाहर, उनके वापस लाने की बात की जा रही है कि वह उनको वापस अपने नेटिव प्लेस पर लाया जाए। क्योंकि जो लॉकडाउन हुआ था हमारा 22 मार्च के बाद में लॉकडाउन हुआ, उसके बाद में दोबारा लॉकडाउन को बढ़ा दिया गया, तो काफ़ी ज़्यादा जो मजदूर थे बाहर काम करने वाले थे वह वहाँ पर फंसे हुए हैं और काफ़ी ज़्यादा परेशानी का सामना करना पड़ रहा है उनको। हालाँकि सरकार के द्वारा क्या बोला गया, सरकार के द्वारा कहा गया कि जो सुप्रीम कोर्ट को बोल दिया गया कि यहाँ पर जो बाहर के विदेश लोग, प्रवासी लोग फंसे हुए हैं, मजदूर फंसे हुए हैं, उनको रहने खाने की व्यवस्था दी गई है, शेल्टर, होम फूड शेल्टर्स की व्यवस्था कर दी गई है। पर ऑन ग्राउंड की बात करें, अगर ज़मीनी स्तर पर देखा जाए तो ऐसा कोई भी व्यवस्था उनको समझ में नहीं आ रही। अभी भी काफ़ी ज़्यादा लोग जो समस्याओं में घिरे हुए हैं, काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं, वो उससे बचने के लिए क्या कर रहे हैं, पैदल ही घर की तरफ निकल जाते हैं अपने। अगर सपोज करिए कि कोई महाराष्ट्र का है तो वह राजस्थान या होते हुए राजस्थान में अपना प्लेस पर, नेटिव प्लेस पर जाने के लिए पैदल ही महाराष्ट्र से निकल पड़ता है। तो इस तरीके की समस्याएं देखने को मिल रही हैं। और वह अगर उनसे पूछा जाता है कि इस तरीके से आप ऐसा क्यों कर रहे हैं, तो कहते हैं कि वहाँ भूखे रहने से मरना है, भूखे रहने से अच्छा है कि कम से कम हम अपने घर जाकर कोविड नाइन्टीन की चपेट पर आकर ही मर जाएं, लेकिन वहाँ पर जब खाने के लिए नहीं है तो हम क्या करेंगे वहाँ पर रहकर। तो इस तरीके की यहाँ पे समझ में आ रही बात है। इस बीच लाखों श्रमिक जो दैनिक, क्योंकि वहाँ पर क्या थे, जब तक तो ठीक था कि जब तक वो लोग काम करते थे तब तक वो अपनी दैनिक मजदूरी पर जीवन यापन कर लेते थे, पर अब आज की डेट पर तो उन पर कोई भी, उनके पास में पैसे नहीं है क्योंकि सारे काम बंद पड़े हुए हैं, उनको कोई भी दैनिक मजदूरी नहीं मिल रही है। और अधिकतर लोग यहाँ पे जो काम करने वाले थे वो कहाँ पर हैं, हमारे मुंबई और दिल्ली में। ये मुंबई और दिल्ली मजदूरी में बिना फंसे हुए हैं। तो कई स्थानों का आश्रय का कामकाज राज्यों की महानगरी, यहाँ पर जो बोला जा रहा है कि यहाँ पर बहुत सारी व्यवस्थाएं हैं, लेकिन एक्चुअल में अगर ग्राउंड रिपोर्ट देखी जाए तो ऐसा कुछ सारे लोगों को व्यवस्थाएं नहीं मिल पा रही हैं। अर्थव्यवस्था को नुकसान पहुंचाने के टाइम पे ये जो लॉकडाउन लगा हुआ है, काफ़ी ज़्यादा इकोनॉमिक रिसेशन हो रहा है। साथ ही साथ में जो वित्त मंत्रालय ने जो फंड दिया था, जो फाइनेंशियल रिलीफ फंड दिया था लॉकडाउन के टाइम पर, वह भी इन लोगों के लिए जो माइग्रेंट वर्कर्स हैं और जिनको नीडी पीपल्स हैं, उनको ये सब चीज़ें पर्याप्त नहीं हो पा रही हैं, इनको सारी सुविधाएँ नहीं मिल पा रही हैं जो सरकार के द्वारा बोली गई थी कि आपको रहने खाने की पर्याप्त व्यवस्था मिल, मिलेगी, आप जहाँ हैं वहीं रुकिए। तो इस तरीके से बोला गया था, लेकिन ये जो फंड है वो सभी को फैसिलिटीज़ नहीं प्रोवाइड करवा पा रहा है। और साथ ही साथ में कुछ लोग जो थे जो मनरेगा पे बेस्ड हुआ करते थे और काम कर रहे थे, अब वो मनरेगा का भी जब से लॉकडाउन लगा है वो सारे काम बंद पड़े हुए हैं और इनका सारा काम ठप्प पड़ गया है, जिस कारण से ये लोग काफ़ी ज़्यादा परेशान हो रहे हैं। और इसी इन्हीं सब चीज़ों को देखते हुए इन पर एक अंदर से मन में बात आती है कि यहाँ पर जब हमारे पास में कोई भी काम करने की कोई जगह ही नहीं है, कोई मतलब ही नहीं है, मोटिव नहीं है, तो फिर हम यहाँ रुक के क्या करें, हम अपने नेटिव प्लेस पर जाते हैं, हम अपने लोगों के साथ में अपने परिवार के पास में रहेंगे, भले ही किसी भी तरीके से। इस कारण से वो लोग क्या करते हैं, अगर जगह की कोई ट्रांसपोर्ट सिस्टम तो दिया नहीं जा रहा है तो ये लोग पैदल ही निकल पड़ते हैं। अभी हाल ही में एक सुना था आप लोगों ने एक चर्चा में कि एक व्यक्ति जो था, एक लड़का था, वह साइकिल से ही 1500 किलोमीटर की दूरी तय करके अपने गांव पहुंच गया। और उससे बोला गया कि उससे पूछा गया जब इंटरव्यू में कि आपने इतनी ज़्यादा पावर कहाँ से आई, इतना ज़्यादा आप कैसे ट्रेवल कर पाए, तो वो कहता है कि बस एक अंदर मन में भाव था कि नहीं हमको घर जाना है, यहाँ पर कोई हमारे रहने का कोई मतलब नहीं है, हमारे पास में जितने पैसे थे बस हमने इसी सोच में लगा के आ गए कि नहीं हम जो भी होगा अब हम घर जाना है, एक उसने दृढ़ संकल्प कर लिया था। तो भले वो रुकते रुकते हुए किसी भी तरीके से कहीं पर रुकते आराम करते हुए धीरे धीरे वो पंद्रह सौ किलोमीटर साइकिल से तय करके अपने घर पहुंच गया। तो इस तरीके से यहाँ पे समस्याएं दिख रही हैं। अब यह बात यह है कि काफ़ी ज़्यादा लोग तो परेशान हैं, तो काफ़ी जो स्टेट्स हैं वो तो अपने जो लोग हैं उनको बुलाने के लिए काफ़ी ज़्यादा ट्रांसपोर्ट की व्यवस्था कर रही हैं ताकि वो लोग आ सकें। लेकिन बिहार जैसे जो राज्य हैं उन्होंने साफ मना कर दिया है कि वह किसी भी लोगों को बुलाने की कोई व्यवस्था अभी फ़िलहाल में नहीं करेंगे। तो अब देखने वाली बात है कि आगे क्या व्यवस्था की जाती है और यहाँ पर अनुमति देना चाहिए, ऐसी बात की जा रही है कि अब जो माइग्रेंट वर्कर्स हैं, क्योंकि लॉकडाउन काफ़ी लंबा होने वाला है और समस्याएं बढ़ती जा रही हैं, तो या तो एक व्यवस्थित रूप से इन लोगों की व्यवस्था की जाए या फिर इन लोगों को अपने नेटिव प्लेस पे पहुंचाने की व्यवस्था की जाए। हालांकि लॉकडाउन के चलते यहाँ पे जो एशियन कंट्रीज़ थी उन्होंने सही सॉरी सभी टाइम पर सही टाइम पर लॉकडाउन लगा दी, जिससे क्या है कि काफ़ी ज़्यादा हम लोगों को परेशानियां होने से बची। यहाँ पर लॉकडाउन के कारण जो वायरस था वो बहुत ही लिमिटेड केसेस यहाँ पर सामने आ रहे हैं, अभी काफ़ी हद तक कंट्रोल में है इन कंपैरिजन टू यूएसए। लेकिन यहाँ पर जो आर्थिक तंगी की और आर्थिक संकट की बात की जा रही है, लॉकडाउन को जैसे जैसे बढ़ता जा रहा है तो आर्थिक संकट की बात की जा रही है, उसको ध्यान में रखते हुए हमें इनके बारे में, इन माइग्रेंट वर्कर्स के बारे में सोचना एक अनिवार्य सब्जेक्ट हो गया है यहाँ पर।
साथ ही साथ में यहाँ पर महामारी जो महाराष्ट्र अभी हाल ही में हमारे यहाँ पर सबसे सर्वोच्च पर केसेस जो सबसे ज़्यादा केसेस जहाँ सामने आ रहे हैं वह महाराष्ट्र है। और यहाँ पर महाराष्ट्र ने बोला है कि तीन मई में जैसे ही लॉकडाउन होगा उसके बाद में रे, रेलवे व्यवस्था शुरू करने की बात कही गई है। इनसे बोला गया है केंद्रीय मंत्री केंद्रीय मंत्रिमंडल से बोला गया है कि यहाँ पर रेलवे व्यवस्था शुरू कर दी जाए ताकि यहाँ के जो वर्कर्स हैं उनको अपनी जगह पर भेजा जा सके। अब ये ध्यान में रखने वाली बात है, केंद्र की केंद्र सरकार के द्वारा ये सोचने ध्यान में रखना चाहिए कि इस तरीके की व्यवस्था को किस तरीके से एक व्यवस्थित रूप से पूरा किया जा सके ताकि संक्रामक संक्रामक जो बीमारी है वो और ना फैले और दूरी के साथ में सोशल डिस्टेंसिंग का मेज़र को ध्यान में रखते हुए ये सारी चीज़ें बड़े अच्छे से चालू हो सके। मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश जैसे राज्यों ने अभी अपने जो वर्कर्स हैं, जो बाहर के लोग हैं, उनको वापसी के लिए एक अच्छे कदम उठाए हैं। अब ट्रेन में सुरक्षित यात्रा के लिए केंद्र सरकार की व्यवस्था, केंद्र सरकार पर ऊपर व्यवस्था पर निर्भर करता है वह किस तरीके से ये सारी चीज़ों को पूर्ण करती है। तो इस तरीके का ये आर्टिकल पर चर्चा की गई है। और देखते हैं दूसरा आर्टिकल कि pandemic and the panic on the Tamil Nadu five city lockdown. तो महामारी और जो परेशान, महामारी के चलते जो परेशानियां हो रही हैं उस पर तमिलनाडु ने अपनी क्या करी है, पांच सिटीज़ पर लॉकडाउन लगा दिया है। तो हाल ही में क्या हुआ, छब्बीस अप्रैल को चेन्नई, कोयम्बटूर, मदुरई, त्रिपुर और सलेम में वापस लॉकडाउन को एक स्ट्रिक्ट आदेश दे दिया गया है कि यहाँ पर लॉकडाउन लगा रहेगा, क्योंकि 25 अप्रैल को क्या सुनने में आया, 25 अप्रैल को 1821 जो केसेस थे यहाँ पर टच कर गए। सडनली 25 अप्रैल को एट, 1821 केसेस आ गए दोबारा से और यहाँ पर एक स्ट्रिक्ट लॉकडाउन दोबारा से अप्लाई कर दिया गया। तो अब उसके चलते हुआ क्या, लॉकडाउन जैसे ही सडनली लगाया गया तो हज़ारों लोगों की भीड़ टूट पड़ी। ग्रॉसरी शॉप्स और पेट्रोल पंप्स और जो भी स्टॉकेज करने वाले सामान थे वो वहाँ पर टूट पड़ी, बिना किसी रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो हुए, बिना किसी सोशल डिस्टेंसिंग को ध्यान में रखते हुए ये सारे लोग एक जगह इकट्ठा भीड़ जमाने लगे अपने स्टॉक, ताकि उनका स्टॉक बना रहे सामानों का और चीज़ें अपने लॉकडाउन के टाइम के लिए वो इकट्ठा करने लगे। तो ये सारी चीज़ें चिंता वाली बात हो गई। अब इसमें काफ़ी ज़्यादा परेशानी हो सकती थी क्योंकि सोशल डिस्टेंसिंग को मेजर ध्यान में नहीं रखा गया। अब इसमें चिंता की बात यहाँ पर है कि मुख्यमंत्री के पलानीस्वामी किस तरीके से इस चीज़ को फॉल डील करते हैं कि यहाँ पर इनका जो केसेस है तो अपने राज्य का केसेस की जो है डाउनफॉल कर सके। तालाबंदी के दौरान स्वास्थ्य प्रणाली की क्षमता को बढ़ाने और महामारी के प्रबंधन के सराहनीय प्रयासों का झटका दे दिया है। इस तरीके की भीड़ ने क्या किया, पूरे जो हेल्थ सिस्टम था वो हेल्थ सिस्टम और जो भी इनके रेगुलेशंस थे उसको चरमरा दिया है, बहुत बड़ा झटका घलता है।
तो मुख्यमंत्री के पलानीस्वामी के लिए कहा गया है कि ये इनके लिए काफ़ी चिंता की बात हो सकती है और इस पर इन्हें एक व्यवस्थित रूप से ध्यान देना चाहिए कि किस तरीके से चरणबद्ध तरीके से इस पर पालन कर सकें। तो इस पर काफ़ी सारी चर्चाएँ की गई हैं कि हालाँकि इसका नतीजा आगे अगर प्रशासन जो था, एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो स्ट्रिक्ट रहा और रूल्स को फॉलो करवाने में एक्टिव रहा तो ये एक अच्छा रिजल्ट हो सकता है कि यहाँ पर धीरे धीरे चीज़ें फिर से कंट्रोल में आ जाएं। आपातकालीन स्थिति में गैर कोविड स्थितियों में परिजनों की मृत्यु के साथ साथ में अब हुआ क्या कि इसको कैसे कंट्रोल में लाया जा सकता है कि जो भी समस्याएं आ रही हैं, तो या तो देखा जाए कि अगर लोगों को उनको डोर स्टेप होम डिलीवरी मिल जाए कि घरों में से कहीं बाहर जाना ही ना पड़े, उनको जो भी सामान चाहिए उनको घरों में ही मुहैया करा दिया जाए, तो हो सकता है कि लोग बाग घर से कम बाहर निकलें। और अगर घर से क्या होता है कि सामान की अगर बहुत ज़्यादा भीड़ होती है कहीं पर तो लोग बागों का आवागमन जो होता है, ट्रांसपोर्ट जो अपने खुद के जो सेल्फ व्हीकल्स होते हैं उनको लेकर वो लंबी दूरी तय करते हैं अपने सामान को स्टोर करने के लिए, ले, लेने जाने के लिए, जो उनके लिए ज़रूरी एसेंशियल चीज़ें हैं। तो उस कारण को अगर उसको कंट्रोल करना है तो क्या करना पड़ेगा, ऐसा बोला गया है कि अगर आपको इन सारी चीज़ों को कंट्रोल करना है कि घर से बाहर लोग बाग ना निकलें और लॉकडाउन का पालन करते रहें, तो जो भी चीज़ें जिसके लिए ज़रूरत है उनको उनके घर तक पहुंचाने की व्यवस्था करनी चाहिए, चाहे वो ऑनलाइन सिस्टम्स हो, और ना केवल ऑनलाइन में बल्कि जो नॉर्म जो मार्केट में शॉपकीपर्स हैं, जो नॉर्मल लोकल एरिया के शॉपकीपर्स हैं, अगर वह भी इस तरीके की व्यवस्था कर सकते हैं, पॉसिबल है कि वो अपने सामानों को जो कस्टमर है उसके घर तक पहुंचा सकें, तो ये काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल होगा लोगों के लिए और साथ ही साथ में सरकार के लिए कि वह लॉकडाउन के चलते ये सारी चीज़ें अपने केसेस को कंट्रोल में ला सके। और साथ ही साथ में ऐसे कुछ नियम चलाने चाहिए कि no mask no service no items, अगर आपके पास में किसी के पास में मास्क नहीं है तो उसको कोई भी सामान नहीं मिलेगा। तो इस तरीके से जो चीज़ें हैं अगर आप चा-, चालू रखेंगे और कुछ व्यवस्थित रूप से चीज़ों को चलाते रहेंगे एक रेगुलेशंस के तौर पर, तो वो क्या होगा, काफ़ी ज़्यादा कंट्रोल में आ सकती हैं चीज़ें, अन्यथा ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा परेशान करने वाली हो सकती हैं आगे भविष्य में। और साथ ही साथ में स्कैन कोड व्यवस्था करनी चाहिए किसी भी आवश्यक सेवा को सुचारू रूप से कार्य करने के लिए, आसान पुलिसिंग को सक्षम करने के लिए ये सारी व्यवस्था प्रणाली अपरिहार्य हो सकती है जब भविष्य में औद्योगिक श्रमिक के आंदोलन जैसी चुनिंदा गतिविधि को अनुमति हो। तो अगर संक्रमण को हमें रोकना है और कंट्रोल में लाना है और सारी चीज़ों को ये लॉकडाउन को फॉलो करते रहना है, लॉकडाउन को फॉलो करवाना है, तो उसके लिए लोगों को क्या करना पड़ेगा, जो भी ज़रूरत के सामान हो उनको वहाँ तक घर तक मुहैया कराना पड़ेगा। इन सारी एक प्रॉपर सिस्टम के साथ में हम एक चीज़ों को कंट्रोल में ला सकते हैं। ये सारी चीज़ें चर्चा में की गई हैं यहाँ पर आर्टिकल में। तो देखते हैं क्या होता है इसके बाद में आगे, इसके बारे में पता चलता है कि किस तरीके से इसका फॉलो किया जा रहा है, क्या रेगुलेशंस नॉर्म्स बनाए गए हैं इसके द्वारा। तो आशा करते हैं आपको हमारे ये वीडियो पसंद आया होगा, आर्टिकल्स में जो भी चर्चाएं की गई हैं वो समझ में आई होंगी।
तो अगर आपने हमारे इस चैनल में सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर दें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि हमें और भी ज़्यादा मोटिवेशन मिले। Thank you.